वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज पहुँच गए हम लोग फंडामेंटल राइट पे और बहुत बढ़िया आर्टिकल आज देखेंगे हम लोग। देखिए फंडामेंटल राइट पार्ट तीन में है, किसमें है? पार्ट तीन में है, आर्टिकल 12 से 35, अनुच्छेद 12 से 35 मौलिक अधिकार से बात करता है, ठीक है। ये हमने कहाँ से लिया? अमेरिका से लिया, यूएसए से लिया है, ठीक। दूसरी चीज़, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आज हम लोग देखेंगे आर्टिकल 12, आर्टिकल 13 और 14 से 18 Right to Equality, ठीक है। तो 12 13 देखेंगे और Right to Equality, मज़ा आ जाएगी दोस्तों। और पूरा पीछे का एक से बारह जो करा है वो भी रिवीजन करेंगे, पूरा पक्का करना है, ये नहीं देखते चलना है, पढ़ना है तो एकदम दिमाग में कूट के रखना है, कोई पूछे तो एकदम पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो आर्टिकल बारह बहुत सिंपल है। आर्टिकल बारह राज्य की परिभाषा देता है, डेफिनेशन ऑफ स्टेट देता है कि भैया जो बार बार फंडामेंटल में, मतलब फंडामेंटल राइट में टर्म यूज होते हैं कि state shall not deny your fundamental right, तो स्टेट का मतलब हुआ समस्त सरकार, जो भी वैधानिक चीज़ें हैं, समस्त सरकारी चीज़ें, ये समझ लीजिए। अब जैसे पेट्रोल पंप वाला है, अब आपका पेट्रोल पंप वाला, आप पेट्रोल पंप पे धरना दोगे तो वो मार के भगवा देगा आपको, अब वो आपका फंडामेंटल राइट थोड़ी है, है ना, क्योंकि वो उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी है। स्टेट का मतलब जो भी सरकारी चीज़ें, अब आप आयोग के आगे बैठ के धरना दे रहे हैं, देखिए आर ओ आर ओ वाले जो भी पेपर लीक के मामले में, तो वो उनका अधिकार है, वो वहाँ से नहीं भगाए जा सकते, ठीक है। तो स्टेट आपको डिनाई नहीं कर सकता प्रोटेस्ट करने से, पीसफुल प्रोटेस्ट करने से, ठीक है। तो स्टेट का मतलब सभी सरकारी चीज़ें हो गई, राज्य सरकार, केंद्र सरकार, पंचायत, म्युनिसिपैलिटी, ये सब। और ये डेफिनेशन देता है आर्टिकल बारह में, ठीक है। आर्टिकल तेरह बहुत बढ़िया है, एक नंबर का है, बहुत आसान भाषा में समझा रहा हूँ आपको। Any law, any law if violate fundamental rights shall be null and void, मतलब कोई भी कानून यदि मौलिक अधिकारों को छीनता है तो उस कानून को अवैध घोषित कर दिया जाएगा। अब अवैध घोषित करता कौन है भैया? तो सुप्रीम कोर्ट ही तो करता है ना, by judicial review. Judicial review concept article तेरह में दिया है। अब सुप्रीम कोर्ट देखता है कि यार हाँ ये कानून कैसा है। अब जैसे देखो ना, आर्ट, आप लेटेस्ट एग्जांपल ले लें, इलेक्टोरल बॉन्ड वाला सिस्टम। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये यार हमारा आर्टिकल नाइनटीन जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन को हार्म कर रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया इसको नल एंड वॉइड। क्या कह दिया कि इलेक्टोरल बॉन्ड है नल एंड वॉइड, ठीक है, याद रखिएगा इसको। यानी ज्यूडिशियल रिव्यू आर्टिकल तेरह में क्या है, कोई भी कानून अगर फंडामेंटल राइट को छीनता है तो वो नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा। अब इसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो समझनी चाहिए आपको कि constitution amendment is not a law, समझ रहे हो। संविधान में अगर संशोधन हो गया तो वो कानून नहीं है। कहने का मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके आपके फंडामेंटल राइट्स को छीना जा सकता है, जैसे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में अगर अमेंडमेंट कर दिया जाए तो ये पॉसिबल है, ये चीज़ को एकदम क्लियर होना चाहिए। तो आप कहोगे सर तो लॉ होता क्या है यार? देखिए लॉ होता है जो पार्लियामेंट बनाती है, लॉ होता है जो राज्य सरकारें मतलब विधानसभा बनाती है। लॉ होता है जो गवर्नर ऑर्डिनेंस पास करता है। लॉ होता है जो प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस पास करता है। ये सब लॉ है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लॉ नहीं होगा। अब देखिए, जैसे ये बहुत छोटा एग्जाम्पल है, पहले आर्टिकल नाइन में सात फंडामेंटल राइट थे, राइट टू प्रॉपर्टी भी था, प्रॉपर्टी वाला था ना। अब संविधान में ही परिवर्तन करके उसको छीन दिया गया, नहीं तो पहले छीना जा रहा था तो बार बार सब सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे। तो क्या करा यार, टंटा ही खत्म करो, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करा और इसको डाल दिया लीगल राइट में, ठीक है, इसको लीगल राइट कर दिया। तो संविधान में अमेंडमेंट अगर आप कर रहे हैं तो वो आपका फंडा मतलब वो लॉ में नहीं आता है, बस बहुत सिंपल सा टर्म है। चलिए अब आ जाते हैं Right to Equality में। तो Right to Equality सिंपल सी चीज़ डील करता है चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, ठीक है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह Right to Equality से डील करता है, यानी क्षमता का अधिकार इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्षमता का अधिकार, ठीक है। अब जैसे आर्टिकल चौदह कहता है equality before law and equal protection of law, Hindi में कहें तो विधि के समक्ष समानता और विधि का समान संरक्षण। पहले इसको समझ लो, समझना जरूरी है। देखो इक्वालिटी बिफोर लॉ हमने कहाँ से लिया है? ये हमने यूके से लिया है, मतलब ब्रिटेन से लिया है। और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ ये हमने यूएसए से लिया है, मतलब अमेरिका से लिया है। अब देखिए इक्वालिटी बिफोर लॉ यूके में इसलिए आया क्योंकि पहले यूके में जो ऑफिसर्स होते थे उनके लिए अलग कानून था, नॉर्मल लोगों के लिए अलग कानून था, राजाओं के लिए अलग कानून था। तो सब वहाँ इस चीज़ को हटा के इक्वालिटी बिफोर लॉ लाए कि कानून के नज़रों में सब समान रहे। तो इसलिए हमने भी इसी कॉन्सेप्ट को लिया कि चाहे सल्लू भाई हो चाहे हम लोग हो, सब लोग कानून की नज़रों में समान है, ठीक है। अब यहाँ प्रेसिडेंट और गवर्नर को थोड़े से एक्सेप्शन होते हैं। और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ ये हमने लिया यूएसए से। ये क्या कॉन्सेप्ट है इसको समझिए, विधि के समान संरक्षण, विधि के समान संरक्षण समझना जरूरी है। अब देखिए जैसे आपने देखा होगा, एक मैं बहुत छोटा एग्जांपल ले रहा हूँ रिजर्वेशन का, ठीक है। अब मान लो आपको 115 नंबर लाने पड़े प्रीलिम्स में और जिसको रिजर्वेशन है उसको 90 लाने पड़े। अब आप ये थोड़ी कहोगे यार कि इसको 90 में ही हो गया, मेरा नहीं हुआ। तो कारण ये है कि वो अभी आप इस जगह पे हो और वो इस जगह पे है समाज में, तो पहले उसको आपके बराबर लाएँगे फिर इक्वल ट्रीट करेंगे। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का मतलब एक और आसान चीज़ों में समझिए, दो मिनट। जैसे मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूँ अभी, ठीक है, मान लीजिए सौ लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। अब सौ में नब्बे को समझ में आ गया, दस को नहीं आया। दस ने बोला सर फिर से पढ़ा दीजिए प्लीज़, मैं कहूँ नहीं मैं आगे बढ़ गया, तो ये तो पीछे हो गए ना, मैंने इनके हिसाब से चला, तो ये नहीं करना है मुझे, मैं पहले इसको भी समझाऊंगा, इन नब्बे के बराबर लाऊंगा, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ ये कहता है, ठीक है, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। तो इसीलिए रिजर्वेशन यहाँ एक्सेप्शन इसीलिए दिया जाता है आर्टिकल चौदह के तहत, विधि के समान संरक्षण, ठीक है, क्लियर है। चौदह क्या कहता है, equality before law, equal protection of law, equality before law UK से लिया, equal protection of law USA से। बारह क्या कहता है, स्टेट की डेफिनेशन। तेरह कहता है कोई भी कानून अगर फंडामेंटल राइट छीन रहा है तो वो नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा। चलिए पंद्रह कहता है भैया किसी को भी भेदभाव किसी के साथ नहीं किया जा सकता। क्या नहीं किया जा सकता? भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। डिस्क्रिमिनेशन किन आधारों पर? धर्म के आधार पर, वंश यानी डिसेंट भी इसको कहीं कहीं लिखा होता है, ठीक है। डिसेंट मतलब रेस, कि कोई अमेरिकन रेस का है, कोई गोरा है, कोई काला है, ये सब नहीं। कास्ट यानी जाति के आधार पर, लिंग मतलब मेल फीमेल के आधार पर, प्लेस ऑफ बर्थ मतलब जन्म के स्थान पर, ये तो पता होगा। अब यहाँ पे अगर मैं पूछ लूँ कि हाइट के नाम पे आपसे भेदभाव किया जा सकता है कि आप टिंगू हो तो आपको पुलिस में नहीं लेंगे भैया, हाइट मांगते हैं ना, तो हाइट के आधार पे कर सकते हैं, चेस्ट के आधार पे कर सकते हैं, only in these five ground except धर्म, वंश, जाति, लिंग एंड जन्म स्थान, रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पे सरकार आपसे, यानी स्टेट की बात कर रहा हूं मैं, स्टेट आपसे पार्शियलिटी नहीं कर सकता, ठीक है, स्टेट। चलिए आर्टिकल 16, equal, equal opportunity in matter of public employment, ठीक है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। अब देखो आर ओ आर ओ का फॉर्म सभी भरते हैं ना, सबको समान अधिकार है, पर नंबरों में समान अधिकार नहीं है, सीटों में समान अधिकार नहीं है, क्योंकि रिजर्वेशन यहाँ एक्सेप्शन बन के आता है आर्टिकल 14 के इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ के संबंध में, ठीक है। तो रिजर्वेशन एक एक्सेप्शन है आर्टिकल 16 में। Equal opportunity in matter of public employment तो मिलेगी, पर यहाँ भैया रिजर्वेशन लग जाएगा क्योंकि वो पीछे हुए हैं, तो आर्टिकल 16 ये कहता है। 17 सिंपल सा है, बस अनटचेबिलिटी, कि आप भैया छुआछूत अस्पृश्यता जो करेगा वो कानूनन अपराध है, आर्टिकल 17 ये कहता है। आर्टिकल 18 कहता है एबोलिशन ऑफ टाइटल। अब ये जो महाराजा धीराज, नवाब पटौदी, ये सब टाइटल आप नहीं ले सकते, उपाधियों का अंत करता है, ठीक है। कारण पता होगा आपको कि जब देश आज़ाद हुआ तो हर राजा महाराजा थे, तो ये राजपूत मराठा ये सब कॉन्सेप्ट ही हटा दिया, ठीक है, नॉर्मल कर दिया। पर हाँ, मेजर जैसे आपके मिलिट्री टाइटल है, मेजर, लेफ्टिनेंट कर्नल, कैप्टन, ये सब अलाउड है। प्रोफेशनल टाइटल जैसे डॉक्टर, एडवोकेट, लॉयर, ये सब टाइटल अलाउड है, ठीक है। भारत का नागरिक किसी दूसरे देश की उपाधि स्वीकार नहीं करेगा। अब ये नहीं लंदन से हमने कोई हमें टाइटल मिल गया वो ले लिया, नहीं, नागरिकता चली जाएगी, हम वो नहीं ले सकते, ठीक है, इसको याद रखना है आपको। तो फटाक से देखते हैं रिवीजन, क्या देखा आज, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ठीक है। 14 से 18 है Right to Equality, क्या है Right to Equality यानी समता का अधिकार, ठीक है। 12 है स्टेट की डेफिनेशन, 13 है कोई भी लॉ ऐसा नहीं बन सकता जो फंडामेंटल राइट छीन ले, constitution amendment is not a law, ठीक। 14 क्या कहता है, इक्वालिटी बिफोर लॉ, ऐसे शॉर्ट में लिखा करो, और equal protection of law, equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। पंद्रह क्या, पंद्रह क्या कहता है भैया, 15 कहता है हमसे भेदभाव नहीं हो सकता 5 ग्राउंड पर, religion, race, caste, sex, place of birth. 16 कहता है equality of opportunity in matter of public employment, लोक नियोजन के संबंध में सबको समान अधिकार मिलेगा। 17 अनटचेबिलिटी की बात कर लेता है, 18 एबोलिशन ऑफ टाइटल की, ठीक है। चलिए 1 का रिवीजन कर लेते हैं। आर्टिकल 1 क्या कह रहा था, name and territory of the union, Bharat, India, that is Bharat is a union of state. 2 कहता था एडमिशन और establishment of new state, revision जरूरी है दोस्तों। 3 कहता था फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट, Alteration of area, boundaries and name of existing state, मतलब नए राज्यों का निर्माण है, वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों जैसे एग्जाम्पल तेलंगाना आर्टिकल तीन के तहत बना, सिक्किम आर्टिकल दो के तहत बना कि जो भारत का हिस्सा नहीं है उसको अगर मिलाना है, ठीक है। तो आप ये मेरा वीडियो देख सकते हो, इससे पहले पढ़ा हुआ मैं रिवीजन करा रहा हूँ इसमें। आर्टिकल चार कह रहा है दो और तीन में अगर परिवर्तन करोगे तो शेड्यूल वन और शेड्यूल चार में भी परिवर्तन करना पड़ेगा और ये सिंपल मेजोरिटी से हो जाएगा, ठीक है। आर्टिकल पाँच क्या कहता था? संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, ठीक है, संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, तीन में से कोई भी एक शर्त अगर पूरी हो जाती थी ना, कि या तो उसका जन्म भारत में हुआ हो, या उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो, या या संविधान लागू होने के पाँच साल पहले तक वो भारत में रहता हो। आर्टिकल पाँच ये कहता था, ठीक है। छह बात करता था कि पाकिस्तान से जो लोग भारत आएंगे, ठीक है, और परमिट सिस्टम लगाया था उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को कि जो उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले भारत आ गया उसको तो तुरंत नागरिकता मिल जाएगी, पर उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद आएगा तो छः महीने रुकेगा तब मिलेगी, ठीक है। सात क्या कहता था दोस्तों? भारत से पाक गए लोगों की नागरिकता, ठीक है। अब जो एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को के बाद पाकिस्तान गया है, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद फिर वापस आ जाए तो भी छः महीने रहना पड़ेगा। छः और सात और पाँच का अब कोई अस्तित्व नहीं रहा, ये उस टाइम इंपॉर्टेंट थे। आठ इंपॉर्टेंट है कि जो भी लोग भारत के बाहर रह रहे हैं उनके बच्चे अगर भारतीय माता पिता हैं तो उनको सिटीजनशिप आर्टिकल आठ से मिलती है, ठीक है। आर्टिकल आठ क्या कहता है? जितने भी बच्चों का जन्म भारत में के बाहर होगा और उनके माता पिता भारतीय हैं तो उनको नागरिकता मिल जाएगी, यानी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की बात करता है आर्टिकल आठ। आर्टिकल नौ कहता है विदेशी नागरिकता लेने पर आपकी भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी, मतलब नो ड्यूअल सिटीजनशिप पूछे कौन से आर्टिकल में दी है तो आर्टिकल नौ में। आर्टिकल दस कहता है आपकी नागरिकता बनी रहेगी जब तक आप कोई नागरिकता के नियम नहीं तोड़ते हैं, ठीक है। और नागरिकता के नियम बनाएगा कौन? वो बनाएगी संसद, और संसद में भी कौन? होम मिनिस्ट्री। कौन बनाएगी? होम मिनिस्ट्री, ठीक है, याद रखना। और अगर जैसे ही नागरिकता का कानून तोड़ोगे तो आपको चाहे जिस भी आर्टिकल से नागरिकता मिली हो वो छिन जाएगी। नागरिकता में अब तक छः बार संशोधन हुआ है, ये याद रखो, छियासी, बानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार उन्नीस। इसी के साथ आपको करता हूँ प्रणाम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मज़ा आया कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताना। अगला आर्टिकल किसका आएगा ज़रा बताइए सीरीज में, अगर याद हो। Right to Equality के बाद क्या आता है?